जय हिंद साथियों। जी हाँ साथियों, आप साथ लगे एक और जो है बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आए हैं। इस वीडियो के अंदर जो है सारी सारी भर्तियों के फार्म किस प्रकार से अप्लाई करोगे, स्टार्टिंग से लेके आखिरी लग, Payment के प्रोसेस जो हो, Payment का सारा फुल प्रोसेस और नौकरी तक की जो है पूरी पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर रहने वाली है। और कितने किस प्रकार से जो है आप साथी के नंबर काउंट करे जावा हैं, वो भी सारी बातें इस वीडियो के अंदर रहने वाली हैं। तो सबसे पहले तो साथियों हम क्लिक कर लेते हैं जॉब एडवर्टाइज के ऊपर। यहाँ पे जितनी भी भर्तियाँ आई हुई हैं सभी का प्रोसेस यही रहने वाला है, जो मैं आप साथियों की इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि किस प्रकार से आपको सारे सारे स्टेप फॉलो करने हैं। तो सबसे पहले तो साथियों कोई भी भर्ती उठा लेते हैं हम, उसके अंदर जिस प्रकार से आप साथी फार्म भरोगे तो सबसे पहले आप साथियों को जो है क्या कर लेना है, यहाँ पे जो अप्लाई का बटन दे रखा है, इस अप्लाई के बटन के ऊपर आप साथियों को क्लिक कर लेना है। और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में आप साथी जैसे क्लिक करोगे आपकी फैमिली आईडी नंबर मांगी जाएगी। जैसे आप फैमिली आईडी नंबर डालोगे, डिस्प्ले मेंबर करोगे, जिसका भी आप फार्म भरना चाहते हो उस मेंबर का आपको नेम सेलेक्ट कर लेना है और आपकी फैमिली आईडी के ऊपर जो है ओटीपी जाएगा। ओटीपी जाने के बाद में आप साथियों के सामने चार स्टेप ओपन हो जाए प्रकार से ये ओपन हो जाएगी साथियों। और यहाँ पे आपको बिल्कुल इसके नीचे लास्ट के अंदर आ जाना है और यहाँ पे आप साथियों को एक ऑप्शन शो करेगा कन्फर्म का। यहाँ पे आप साथियों को जो उसके ऊपर टिक करके अपना कन्फर्म कर लेना है। जैसे आपने कन्फर्म कराया, आपके पास में जो है आपका सेकंड स्टेप ओपन हो जाएगा। एक सेकंड भी आपके पास में क्वालिफिकेशन है और जो उस भर्ती के अंदर मांग रखी है तो वो सारे के सारे आप साथियों को यहाँ पे डाल देनी है। उसके आगे मैं आप साथियों ने बता दूँ भाई, ये जो एन एस क्यू सर्टिफिकेट है, अगर आपके पास में कोई भी डिप्लोमा है या I T I वगैरह कोई सर्टिफिकेट है जो यहाँ पे नहीं लगता आपकी एड एजुकेशन के अंदर, तो वो साथी आप यहाँ पे लगा दीजिए जो एडिशनल कोई सर्टिफिकेट आपके पास में है, क्योंकि इसके जो है एक्स्ट्रा नंबर आप साथियों को स्कोर के अंदर जो है कैलकुलेट करने का काम कराया जावे। इसके भी जो है नंबर आप साथियों को दिए जावे हैं, बीस नंबर आप साथियों को इसके मिले हैं एक्स्ट्रा। उसके बाद में साथियों तीसरा स्टेप आपके पास में आ जाता है। इस प्रकार से सारे ये अगर इनमें से कोई भी सर्टिफिकेट आपके पास में है, ई डब्ल्यू एस का है या ई एस एम का है या फिर ई एस पी का है और या फिर आपके पास में कोई फ्रीडम फाइटर का सर्टिफिकेट है, तो आप साथी यहाँ पे लगा सकते हो। इनमें से किसी में भी यस कर दीजिए और अपना अपलोड कर दीजिए। तीन सौ के बी की उसकी पीडीएफ साइज होना चाहिए। उसके बाद में आपका जो है सोशल इकोनॉमिक क्राइटेरिया आ जाता है। अगर आपके घर में कोई भी जॉब नहीं है या फिर आपके पिताजी की डेथ हो चुकी थी, तो इस प्रकार से उसके सर्टिफिकेट आपको लगा देने हैं। पाँच नंबर इसके जो है आपको देने का काम करा जाओ है प्रत्येक भर्ती के अंदर, अगर आपके पास में घर में जॉब वगैरह नहीं है तो। ठीक है साथियों, और उससे आगे आपका आ जाता है फोर्थ स्टेप साथियों। यहाँ पे आप साथियों को अपनी जो है प्रेफरेंस चूज़ कर लेनी है। तीन प्रेफरेंस यहाँ पे आती हैं। सबसे पहले प्रेफरेंस आप साथियों को वही चूज़ करनी है जो आपका खुद का डिस्ट्रिक्ट है। इसके लिए अगर आप साथी अपना खुद का डिस्ट्रिक्ट चूज़ करते हो तो दस नंबर जो है आप साथियों को इसके अंदर देने का काम कराया जावा है। अगर आप साथी अपना दूर का डिस्ट्रिक्ट ही चूज़ करते हो तो आपको दस नंबर नहीं मिलेंगे। आप जिस ज़िले से हो सबसे पहले उसकी प्रेफरेंस यहाँ पे चूज़ करिए कि मैं अपने ज़िले के अंदर नौकरी करना चाहता हूँ। उसके बाद में आ जाता है साथियों आपका एक्सप्रेस। यहाँ पे आपके पास में अगर एक्सप्रेस है तो बहुत ही अच्छी बात है। एक्सप्रेस के वगैरह के जो है नंबर इन्होंने कैलकुलेट नहीं करे हैं। अगर नो एक्सप्रेस है तो सबसे पहले आपको प्रेफरेंस देने का काम कराया जावा साथियों। इस प्रकार से एक्सप्रेस आप साथियों को जो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपके पास में एक्सप्रेस नहीं है तो भी जिस भर्ती के अंदर एक्सप्रेस नहीं मांगा हुआ उस भर्ती के अंदर आप साथी फार्म फिलअप कर सकते हो। तो इस प्रकार से आप साथी जैसे यहाँ पे एक बार आपने यहाँ पे यस कर देना है अगर एक्सपीरियंस नहीं है तो, और फिर यहाँ पे नो करके आपको यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने जो ऑप्शन दोनों के दोनों ओपन हो जाएंगे। इस प्रकार से इस प्रकार से आपके सामने जैसे दोनों ऑप्शन आ जाते हैं। फिर आप साथियों को ये जो फाइनल सबमिट का ऑप्शन दिया हुआ है इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे आपने इसके ऊपर क्लिक किया आपके सामने जो है मेक Payment का ऑप्शन आ जाएगा साथियों। मेक Payment के ऑप्शन आ जाने के बाद में आपको मेक Payment के ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे आप मेक Payment के ऊपर क्लिक करोगे आपके सामने इस प्रकार से आपकी Payment का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे रिमार्क्स का ऑप्शन दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप साथी अपनी जो है या फिर फीस लिख दीजिए, या फिर जिस भर्ती का फार्म भर रहे हो उसकी फीस की Payment का रेफरेंस दे दीजिए, भाई फॉर्म की फीस है तो आप साथी इसके अंदर रिमार्क्स के अंदर अपनी जो है कुछ भी बातें लिख सकते हो। यहाँ पे आपने जैसे लिख दिया कि फ़ीस पे कर रहे हैं, ठीक है। तो इसके बाद में जैसे आपने फीस लिखा और पे के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। तो इस प्रकार से आपके सामने जो है पूरा पूरा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आप साथियों को क्या कर लेना है कि जो बिलिंग नेम दिया हुआ है यहाँ पे आप साथियों को जो अपना खुद का नाम सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में जो एड्रेस दिया हुआ है यहाँ पे आप साथियों को अपना पूरा पूरा एड्रेस यहाँ पे डाल देना है। आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है, आपका ब्लॉक क्या है और आप हरियाणा से हो। इस प्रकार से पूरा पूरा एड्रेस यहाँ पे डाल देना है। जिप कोड के अंदर आप साथियों को आपका जो पिन कोड है वो वाला यहाँ पे आपको मेंशन कर देना है। सिटी के अंदर आपका जो शहर है, आप जिस भी ज़िले से बिलोंग करते हो आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। स्टेट के अंदर आपका हरियाणा आ जाएगा और फिर सेलेक्ट कंट्री आ जाएगी। इसके बाद में मोबाइल नंबर आपको अपना खुद डालना है, खुद का जो मोबाइल नंबर है। यहाँ पे ईमेल आईडी आपको अपनी खुद की ईमेल आईडी डाल देनी है, जिस मेल आईडी के ऊपर आप जैसे फीस कटाओ तो उसकी डिटेल आ जाए। तो इस प्रकार से आप साथियों को जो है दो सौ छत्तीस रुपये पे करने पड़ेंगे और ये जो फीस है सिर्फ आपकी सिर्फ netbanking से पे होगी।
जैसे आप साथी इन किसी भी ऑप्शन पे से क्लिक करोगे तो आपकी जो नेट बैंकिंग की आईडी होगी, लॉगिन आईडी और पासवर्ड, तभी आप साथी जो फीस पे कर पाओगे, नहीं तो आपकी फीस पे नहीं होगी। तो इनमें से आप साथियों को चूज कर लेना है कि आपके पास में चारों बैंकों में से किसकी नेट बैंकिंग आपके पास में है। आप एसबीआई की यूज़ करते हो या आईसीआईसीआई की करते हो या एचडीएफसी करते हो या एक्सिस बैंक की नेट बैंकिंग यूज़ करते हो। अगर आपके पास में नेट बैंकिंग वगैरह नहीं है तो आप साथियों को किसी की ले लेनी है, उससे फिलअप कर लेना, या फिर आपको सीएससी के वाले के पास में जाना पड़ेगा। तो इस प्रकार से जैसे हमने चूज़ कर लेते हैं भाई कि एसबीआई से हम जो है अपनी पेमेंट कटवा रहे हैं, और इस प्रकार से जैसे चूज़ करके हम मेक पेमेंट करेंगे तो हमारे पास में एसबीआई की लॉगिन आईडी पासवर्ड मांगेगा। हमने जो है लॉगिन आईडी पासवर्ड डाल के अपनी पेमेंट को सबमिट कर लेना है। जैसे हमने जो है अपनी लॉगिन आईडी पासवर्ड डाला और पेमेंट पे कर दी, उसके बाद में आपके सामने इस प्रकार से आपने जो मेल आईडी जो चूज करी थी उस मेल आईडी के ऊपर जो है इस प्रकार से डिटेल आपकी आ जाएगी कि आपकी जो है इस प्रकार से इतने रुपए कट हो चुके हैं। अब ये देख लीजिए दो सौ चौवन रुपये साथी के पे हुए हैं और इस प्रकार से इसकी मेल आईडी के ऊपर इसका बिलिंग एड्रेस और नंबर सब कुछ मेंशन हो चुका है। यहाँ पे इसकी सारी डिटेल आ चुकी है। जैसे आपकी फीस पे होगी आपको दोबारा से इस प्रकार से जॉब एडवर्टाइज के अंदर आ जाना है और यहाँ पे जो लॉगिन का ऑप्शन दिया हुआ है इसके ऊपर आप साथियों को दोबारा से अपना मोबाइल नंबर डाल के इसको दोबारा से लॉगिन कर लेना है। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करांगे आपका मोबाइल नंबर मांगेगा। अब हम जो है दोबारा से एक बारी फिर इसको लॉगिन कर लेते हैं। जैसे हमने लॉगिन किया इसको तो इस प्रकार से आपके सामने पूरी पूरी डिटेल शो कर देगा। इस डिटेल के अंदर आप साथियों को क्या कर लेना है कि आप साथियों को यहाँ पे शो करेगा कि आपकी फ़ीस जो है नोट पेड शो कर रहा है, अभी भी आपकी फ़ीस पेड नहीं हुई है। इसके लिए आप साथियों को जो है चौबीस घंटे वेट करना है। अगर चौबीस घंटे के अंदर भी यहाँ पे पेड शो नहीं करता है तो आप साथियों को क्या कर लेना है, इसके लिए हमने बाकायदा वीडियो बना रखी है कि किस प्रकार से आप साथी जो अपनी रिक्वेस्ट लगा सकते हो। आप साथियों को ग्रीवेंस लगानी पड़ेगी। आप साथियों की इस वीडियो के अंदर देख लेनी है कि किस प्रकार से अपनी ग्रीवेंस लगाएं। और फिर आप साथियों को जो नीचे नंबर प्रोवाइड करवा रखा है Haryana Kaushal निगम की साइट का, इस नंबर के ऊपर आप साथियों को अपनी जो है बात कर लेनी है। साथियों इस नंबर पे बात करके आपको अपनी जो रेफरेंस आईडी नंबर है जो ग्रीवेंस लगाओ तो उसकी यहाँ पे प्रोवाइड करवा देनी, आपकी फीस पेड जो करवाने का काम कर दिया जाओगा। उसके बाद में जैसे आप साथियों के चौबीस घंटे बीत जाते हैं आपकी फ़ीस का यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा कि आपकी फ़ीस जो है पेड हो चुकी है। जैसे आप साथियों की फ़ीस पेड हो जाती है आप साथियों को फिर क्या करना है कि अपनी जो चेक स्टेटस है इसके ऊपर आप साथियों को अपना क्लिक कर लेना है। और ये जो दोनों ऑप्शन दिए हुए हैं अभी आप साथियों को इनका यूज़ नहीं करना है, ना कोई भी साथी को क्लिक करना है। इनका बारे में भी बतावांगे कि इनका क्या प्रोसेस है। जैसे आपने चेक स्टेटस के ऊपर क्लिक करा तो आपको फिर इस प्रकार से आपके फोर्थ स्टेप के अंदर आ जाना है और यहाँ पे दोबारा से आप साथियों को जो है अपना टिक करना है। यहाँ पे जैसे आप टिक करोगे आपके सामने दो ऑप्शन इस प्रकार से आ जाएंगे और यहाँ पे जो है आपको फाइनल सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। फिर आप साथियों को जो है दोबारा से Payment नहीं मांगेगा, आप साथियों का जो है फाइनल सबमिट फॉर्म हो जाएगा। जैसे आप साथियों का फॉर्म फाइनल सबमिट होता है तो आप साथियों के सामने जो इस प्रकार से आ जाएगा कि आपका रजिस्ट्रेशन जो है सक्सेसफुल हो चुका है, आपकी रेफरेंस आईडी नंबर ये है। तो इस प्रकार से आपके सामने जो है पोर्टल पे शो कर देगा। जैसे आपके सामने you show करा है तो आपको दोबारा से अपनी जो है जॉब एडवर्टाइज के अंदर आना है और दोबारा से फिर आपको एक बारी लॉगिन कर लेना है। जैसे आपने लॉगिन करा तो आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पे इंटरफेस आ जाने के बाद में आपको व्यू स्कोर के ऊपर अपना क्लिक कर लेना है। जैसे आप व्यू स्कोर के ऊपर अपना क्लिक करोगे आप साथियों का अपना जो है पूरा पूरा स्कोर शो कर देगा। इस प्रकार से आपके सामने जो है सारी सारी डिटेल आ जाएगी कि आप साथियों का जो टोटल स्कोर बना है वो इस प्रकार से बन चुका है। अब ये देख लीजिए इन साथियों का अब जैसे स्कोर आ चुका है, टेंटेटिव स्कोर इतना आ चुका है। और कई साथियों को एक और प्रॉब्लम आई थी कि उनका जो है फाइनल सबमिट नहीं हुआ था और इस प्रकार से शो कर रहा था, इस प्रकार से कि फाइनल सबमिट पेंडिंग। तो आप साथियों को क्या करना है कि अपनी आईडी को लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद में आपको चेक स्टेटस के ऊपर क्लिक कर लेना। यहाँ पे जैसे आप चेक स्टेटस पे क्लिक करोगे तो आप साथियों के सामने इस प्रकार से आएगा। यहाँ पे आपको जो है फोर्थ स्टेप के अंदर आ जाना है और यहाँ पे अपना जो है टिक कर लेना है और इसको फाइनल सबमिट कर देना है। आपका फाइनल सबमिट जो पेंडिंग है, जो शो कर रहा है वो शो नहीं करेगा और आपका इसी प्रकार से रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। और फिर जो है आप साथी इसी प्रकार से अपना जो है स्टेटस चेक कर पाओगे और आपका स्कोर आ जाएगा। तो अभी आप साथियों को बता देंगे कि इस साथी का कितना स्कोर है तो वो अपने आप को सेफ मान सकता है। तो साथियों आपको बता दें कि जिस साथी के नब्बे से लेके सौ के बीच में जितने भी नंबर बने हैं साथियों, तो उन साथियों के चांस है भाई सत्तानवे परसेंट साथियों, ठीक है, सत्तानवे परसेंट इन साथियों के चांस हैं अगर नब्बे और हंड्रेड के बीच में उनके नंबर बन रहे हैं। उसके बाद में जिस साथी का सौ से लेके एक सौ पंद्रह के बीच में नंबर हैं उन साथियों के जो है अट्ठानवे परसेंट चांस हैं जॉब लगने के। उसके बाद में साथियों जिस साथी के एक सौ पंद्रह से लेके और एक सौ पच्चीस के बीच में नंबर हैं तो उन साथियों के निन्यानवे परसेंट जो है चांस हैं जॉब लगने के। और जिस साथी का एक सौ पच्चीस से ऊपर नंबर हैं तो उस साथियों के हंड्रेड परसेंट जो है चांस हैं जॉब लगने के इन सारी की सारी भर्तियों के अंदर। तो इस प्रकार से आप साथियों को जो है अपना अपना score check कर लेना है कि किस साथी का कितने नंबर के बीच में जो है स्कोर बन रहा है। भाई इस प्रकार से आप साथियों को जो है शॉर्ट लिस्ट मैसेज देने का काम कराया जा सका है Haryana Kaushal Nigam के द्वारा। इन भर्तियों में से सबसे पहले प्रेफरेंस, अब मान लो कि किसी भी भर्ती के अंदर या आप इसका जो है अपना यूज एक बार देख लो भाई कि किस प्रकार से नंबर आप साथियों के बने हैं।
तो अगर आप साथियों का एक्सपीरियंस है तो सबसे पहले प्रेफरेंस मिलेगी उसे साथी ने। उसके बाद में आप साथियों का जो स्कोर बना है तो इन साथियों को जो शॉर्ट लिस्ट मैसेज देने का काम कराया जाएगा Haryana Kaushal निगम के द्वारा। तो इस प्रकार से जिन साथियों का स्कोर है तो वो अपना आप सेफ मान सकता है। आगे आप साथियों को एक पॉइंट और क्लियर कर देता हूँ कि कई साथी क्या करते हैं भाई, ये जो ऑप्शन दे रखा है generate request का, इसके ऊपर क्लिक कर देते तो आप साथियों को इसके ऊपर भूल के भी क्लिक नहीं करना है। अगर आपके फार्म में कोई भी दिक्कत हुई है, आपको डॉक्यूमेंट लगाना भूल गए या आप साथी हैं कोई भी फार्म में कोई यस करना था नो कर गए, तो इस प्रकार की कंडीशन के अंदर आप साथी जो इसका यूज करें, नहीं तो आप साथी इसका यूज ना करें। अगर आपने इसके ऊपर एक बार भी क्लिक कर दिया तो आपका फार्म जो है दोबारा से फाइनल सबमिट नहीं होगा, पेंडिंग शो करने लग जाएगा। फिर आप साथियों को दोबारा से चेक स्टेटस के ऊपर जाना है। यहाँ पे आपको लास्ट में फाइनल सबमिट का ऑप्शन शो करेगा फोर्थ स्टेप में, उसको फाइनल सबमिट कर लेना है, नहीं तो आपका फॉर्म इसी प्रकार से रह जाएगा पेंडिंग के अंदर। ठीक है, तो यही इस प्रकार से इन ऑप्शनों का मतलब है और इस प्रकार से आपको जो है चूज करने हैं। चेक स्टेटस आप कभी भी कर सकते हो जब तक ये भर्तियाँ के लिंक ओपन कर रखे हैं। जैसे लिंक हट जाओगा तो आप साथियों के सारे सारे ऑप्शन समाप्त हो जाएंगे, आप किसी प्रकार से चेक नहीं कर पाओगे। और एक और बता, बता दें कि इस पेज का जो है स्क्रीनशॉट लेना ना भूलें। आप साथी इसका स्क्रीनशॉट अपने पास में रखें, जितनी भी भर्तियाँ के आपने फार्म फिलअप कर रखे हैं तो इस प्रकार से इसको रख के अपने पास में रख लीजिए, ताकि आप साथियों को आगे आने वाले टाइम में भी कोई दिक्कत ना आवे। कभी कोई ग्रीवेंस वगैरह लगानी पड़ जाए तो आप साथी अपना ये जो रजिस्ट्रेशन नंबर है इसको देख के लगा सको। तो इसीलिए यही फॉलो आपको स्टेप सारे के सारे कर लेने हैं। तो अभी आप साथियों को अपना जो है स्कोर समझा देते हैं भाई कि ये जो स्कोर है आपका किस प्रकार से बढ़ने का काम हुआ है। अगर आप साथी की एनुअल फैमिली इनकम है भाई एक अस्सी लाख की है तो आपको जो है चालीस नंबर मिले हैं। एज की कैंडिडेट के हैं जो पंद्रह नंबर दिए गए हैं। स्किल क्वालिफिकेशन जो हमने बताई थी वह एन एस क्यू सर्टिफिकेट आपके पास में है तो आपको बीस नंबर उसके मिलेंगे। सोशल इकोनॉमी आपके घर में कोई जॉब वगैरह नहीं, आपके पिताजी की कोई मृत्यु हो गई थी तो पाँच नंबर मिलेंगे। अच्छा भाई सी टी का अभी तक इसके अंदर कोई नंबर नहीं लगाए गए हैं। और जो ईज ऑफ डेवलपमेंट है जो आपने बताई थी वह जो आप खुद का डिस्ट्रिक्ट का चूज़ करोगे तो उसके दस नंबर आपने मिलेंगे। अच्छा भाई बेनिफिशरी जो मुख्यमंत्री परिवार उत्थान योजना है भाई जिसकी इनकम एक लाख से कम है तो उन साथियों को पचास पॉइंट ये अलग से दिए गए हैं। तो इस प्रकार से जो है डेढ़ सौ पॉइंट बनाए गए हैं। डेढ़ सौ पॉइंट लगभग किसी के नहीं बैठे हैं, एक सौ पच्चीस से एक सौ तीस इसके लगभग जो है साथियों के लगभग पॉइंट बैठे हैं भाई। तो इसके बाद में आप साथियों को आगे दिखा दें कि अगर आपकी इनकम एक अस्सी है तो आपकी चालीस नंबर मिले मिलेंगे। एक अस्सी से ढाई लाख वाले को तीस नंबर मिलेंगे, ढाई से चार लाख है बीस पॉइंट मिलेंगे, चार से छः है तो दस पॉइंट मिलेंगे। और उससे आगे आप साथियों को भाई आपकी एज के हिसाब से। अगर आपकी एज 18 से 24 है तो पाँच नंबर मिलेंगे, 24 से 30 की एज है तो 10 नंबर मिलेंगे, 30 से 36 की एज है तो 15, 36 से 42 की है तो 10 नंबर और 42 की एज है तो शून्य नंबर आपको मिलने वाला है। यानी कि टोटल मैक्सिमम आपको जो है 15 नंबर दिए जा सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको अपनी एज काउंट कर लेनी है। उसके बाद में साथियों शकील के आपको 20 नंबर मिल गए और जो आपके घर में जॉब वगैरह नहीं है पाँच नंबर उसके मिल गए। सीटी का अभी तक इन्होंने नहीं लगाया है। और ये जॉब डेवलपमेंट पर आपका अगर कोई यानी कि आपका जिस डिस्ट्रिक्ट के अंदर आप हो उसी डिस्ट्रिक्ट के अंदर प्रेफरेंस चूज करो हो तो दस नंबर आपने वो मिलेंगे। और इसके बाद में साथियों आपका मुख्यमंत्री जो भाई परिवार उत्थान योजना है तो इसके अंदर जो आप साथियों को पचास पॉइंट अलग से देने का काम कराया जावा है। तो इस प्रकार से आप साथियों का जो स्कोर बनाने का काम कराया गया है और इस प्रकार से स्कोर बना है। तो आप साथियों को अपना जो है चेक कर लेना है कि किस साथी के कितने नंबर बने हैं और किस प्रकार से आपके शो हुए हैं। तो इसलिए आप साथियों को सारे सारे जितनी भी सर्टिफिकेट वगैरह है तो वो लगाने की कोशिश करा करो ताकि आप साथी ने थोड़े से नंबर और ज़्यादा मिल जाए। तो इस प्रकार से आप साथियों को जो है सारे स्टेप इसके अंदर क्लियर हो चुके होंगे कि किस प्रकार से नंबर है, कितने स्कोर वाले को जॉब मिल सकती है और किस प्रकार से हम जो फॉर्म फिलअप करा। तो आप साथी ने वीडियो देखा आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।